Hi guys, welcome back with another blog. I hope आप सब ठीक होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और जो आज की न्यूज़ है वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। Internationalstudents के रिलेटेड आप लोगों के साथ कुछ बात करनी थी। कुछ नए अपडेट्स आए हैं किसी प्रोविंस की तरफ से। प्रोविंस है ब्रिटिश कोलंबिया की। ब्रिटिश कोलंबिया की प्रोविंस ने कुछ रूल्स जो हैं Internationalstudents को लेके चेंज किए हैं, जो मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो के थ्रू आज शेयर करूंगी। आप लोगों को पता है कि फेडरल गवर्नमेंट है जो Canada की, इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर ने पूरे जो Canada में Internationalstudents आते हैं उन पे कैप लगा दी थी, right? Number of Internationalstudents की गिनती को कम करने को बोला गया था। बट अब ये जो न्यूज़ है वो particularly province of British Columbia से आई है। ब्रिटिश कोलंबिया की जो इमिग्रेशन गवर्नमेंट है उनकी तरफ से ये न्यूज़ आई है। उन्होंने अपनी तरफ से भी number of invitations internationalstudents के लिए कम करने को बोला है, जो मैं आप लोगों के साथ डिटेल में बात करूंगी। अपनी स्क्रीन की तरफ आपको लेके चलूंगी, पूरा आपको न्यूज़ दिखाऊंगी, क्योंकि कई बार क्या होता है कई स्टूडेंट्स बाद में मैसेज करते हैं कि कहाँ पे है ये न्यूज़, इसका सोर्स कौन सा है। तो आपको मेरी स्क्रीन की तरफ मैं लेके चलती हूँ, वहां पे आपको दिखाऊंगी कि क्या ये न्यूज़ है, पूरा डिटेल में बात करेंगे। मोटा मोटा अगर मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट ने ये बोला है कि टोटल थर्टी परसेंट ही Internationalstudents जो हैं वो एनरोल करेंगे। मतलब जो भी पब्लिक यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस हैं BC में, ब्रिटिश कोलंबिया में, जितने भी वहां पे स्टूडेंट पढ़ने के लिए जाते थे, अब टोटल जो एनरोलमेंट होती है उन कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी में से, यूनिवर्सिटी में, उनमें थर्टी परसेंट ही Internationalstudents को लिया जाएगा। कुछ पर्टिकुलरली यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस के नाम भी बता रखे हैं कि उनके लिए मतलब क्या जो गाइडलाइंस एंड रूल्स हैं। और प्रोविंस ने कुछ जो वहाँ के इमिग्रेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने कुछ प्रोविंस की तरफ से या कॉलेज और यूनिवर्सिटी की तरफ से कुछ मांग भी करी है, जो मैं आपको अपनी स्क्रीन की तरफ लेके जाके पूरा थॉरली जो है आपको दिखाती हूँ। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फटाफट से मेरी स्क्रीन की तरफ स्विच करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं।
तो ये न्यूज़ जो है आरसीआई कैनेडियन न्यूज़ की तरफ से आई है। ये one of the biggest news channel है इन Canada में, रेडियो चैनल, टीवी ब्रॉडकास्टिंग चैनल भी है। तो इनकी तरफ से न्यूज़ आई है इमिग्रेशन की तरफ से, BC caps international post secondary student enrolment. ठीक है जी, तो ये इसका आ, मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ नीचे। सतारह जुलाई को ये न्यूज़ आई है। British Columbia's government had, has introduced new guidelines for public post-secondary education institutions, capping the number of internationalstudents at 30% of their total enrollment. जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, थर्टी परसेंट तक की एनरोलमेंट जो है उन्होंने आ, मतलब आ, कर दी है from the like total enrolment जो कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ की होती है फॉर Internationalstudents.
In a statement the provincial Ministry of Post Secondary Education and Future Skills says the new limit is meant to make sure that international students enrollment does not strain an institution's ability to provide appropriate services. सीधा सीधा कहने का मतलब ये है कि बहुत सा बहुत सारे स्टूडेंट्स जो एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ ओवर एडमिशन करके उनसे पैसे लेते हैं, बाद में जब स्टूडेंट्स आ जाते हैं तब उनको बोला जाता है कि आपको अगले बैच में रख लिया जाएगा, अभी हमारे पास सीट नहीं है, राइट। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे एक लाइन में मतलब बता दी गई हैं, ठीक है। The ministry says the new guidelines call for public universities and colleges to submit international education strategy plan to the government, which the province will monitor to make sure the cap is being followed. अब मैंने आपको बोला था कि यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस से कुछ मांगा गया है, वो तो यही मांगा गया है कि पूरा एजुकेशन का स्ट्रेटेजिक प्लान गवर्नमेंट को उन्होंने देना है, मतलब कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ ने, कि हमारा ये प्लान है, इस तरीके से हम कैप को फॉलो करेंगे, जो कैप आ, मतलब लगाई गई है थर्टी परसेंट तक ही स्टूडेंट एनरोल करेंगे। तो गवर्नमेंट ने बोला कि क्योंकि ये बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स चल रहे हैं अभी, उन्होंने बोला कि हम मेक श्योर करेंगे कि ये जो कैपिंग का रूल है वो फॉलो हो रहा है। तो इसी तरीके से पता चलता है कि ये जब कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज अपना अपना स्ट्रेटेजिक प्लान उनको देंगे, देन गवर्नमेंट विल नो कि ओके हमारा जो प्लान है वो फॉलो हो रहा है, ठीक है। Schools such as the University of British Columbia, Simon Fraser University, Universities of University of Northern BC and University of Victoria say international student enrollment level levels there do not exceed the 30% limit and the change will not um, impact the operation. तो ये यूनिवर्सिटीज़ ने बोला है उनके वहाँ पे एक्सीड ही नहीं करता, ठीक है, तो उनको कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होगा उनके ऑपरेशन को। ये एक क्वांसलैंड पॉलिटेक्निक यूनिवर्सिटी जो है उन्होंने ऑलरेडी थर्टी सिक्स परसेंट मतलब कर दिया है, लिमिट ऑलरेडी एक्सीड हो चुकी है, बट उन्होंने कहा है कि ये कैप्ड बाद में अनाउंस हुई है, आ, तो मतलब उन्होंने एक बोला है कि कैन वो they can not decrease to thirty five percent, right. तो और भी इसमें बहुत कुछ जो है वो सारी चीज़ें बता रखी हैं, जो आप चाहो तो खुद से पढ़ सकते हो। इसका लिंक मैं आपको जो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आप लोगों के लिए थोड़ा इजी हो जाए, तो आप अपने फ्री टाइम में जब भी आपको टाइम मिले आप रीड कर सकते हो।
और ये थी हमारे जो लेटेस्ट अपडेट है, और आप लोगों को मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हमारी ऐसी वीडियो से आपको यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिलती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। That's all for today. Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care. मिलते हैं अगले ब्लॉग में अगली वीडियो के साथ। Bye bye.